हाँ जी, ये है कमल ककड़ी। कमल के फूल के जड़ों को कमल ककड़ी कहते हैं। जहाँ हम रहते हैं वहाँ इसे ढेस कहते हैं। और अगर बात अंग्रेजी की करें तो इसे कहते हैं लोटस स्टेम। जितने इसके नाम हैं ना, उतने ही इसके फ़ायदे हैं। ये शुगर पेशेंट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसकी दवाइयाँ भी बनती हैं। टेंशन लेने का नहीं, मैं दवाई नहीं बना रही हूँ, मैं बना रही हूँ Lotus Stem Chips. इसको सबसे पहले हमने छील लिया है और इसको अलग कर देते हैं। और ये भी मुझे ही साफ़ करना पड़ेगा, यहाँ पे तो कोई आएगा नहीं कि जो आपने कचरा फैलाया उसे साफ़ कीजिए। चलिए, अपना काम तो करना ही पड़ेगा ना। और जो भी सीजनल सब्जियाँ होती हैं, फ्रूट्स होते हैं, उसका हम बेसब्री से इंतज़ार करते हैं क्योंकि हमें वो बहुत पसंद आती हैं। साल में एक बार आते हैं ना। इसे चिप्स में कट करने का काम किया चिप्स कटर ने। अभी आपने देखा वो मुंह दिखा के चला गया। पतले पतले चिप्स में इसे कट कर लिया है। एक बाउल में निकालने के बाद इसे हम धोएंगे। थोड़ी थोड़ी जो भी डस्टिंग होगी या इसमें मिट्टी होगी, क्योंकि ये जड़ है ना, तो वो अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगी। और इसे पानी से निकालने के बाद एक बाउल में रख लेंगे। भगवान ने जो भी खाने की चीज़ें बनाई हैं उसका हम कोई ना कोई रूप लेके खा ही लेते हैं। किसी के स्टेम खा रहे होते हैं, किसी की लीव्स, और कोई कोई तो पूरी फल सब्जियां ही खा जाते हैं। इस पे ऐड कर दिया कॉर्नफ्लोर। दो से तीन टीस्पून में सारे चिप्स कवर हो जाएंगे। इस पे ऐड किया काली मिर्च, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा जीरा पाउडर और अमचूर पाउडर और चिली फ्लेक्स। अब इसे हम मिक्स कर देंगे ताकि सारे चिप्स मसाले और स्पाइसेस से अपने आप को मिक्स कर ले और एक एक चिप्स पे वही स्वाद आए, है ना। अगर किसी पे नमक ने नमक का स्वाद नहीं आया तो फिर आप बोलेंगे अरे इसको तो मिक्स नहीं किया था। तो चलिए मिक्स कर लीजिए और इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने देते हैं। कैस्पर को देखिए, हाथ बांध कर बैठे हैं, कब चिप्स रेडी होंगे, कब मैं टेस्ट करूँगा।
कैस्पर कम कम इधर आ।
खाना है? चिप्स खाना है? चिप्स खाना है? चिप्स खाना है तुझे? चिप्स खाना है? अभी बनने दे, हैं, फिर खाना, ठीक है? थोड़ी देर वेट कर ले, हैं, ठीक है?
जब तक चिप्स रेस्ट करके फ्राई करने हैं तब तक हम एक साथ में खाने के लिए डिप बना लेते हैं। दही को हमने स्ट्रेनर पे निकाल दिया, सारा पानी उसका निकल जाएगा। और फिर दही को एक बाउल में डाल के सारे इसके लम्स हटा देंगे मिक्स करके। उसके बाद ऐड करेंगे इस पर green chilli sauce, red chilli sauce और एक चुटकी जीरा, एक चुटकी नमक, एक चुटकी काली मिर्च। चुटकी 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 इसलिए क्योंकि दही बहुत कम है, थोड़ी सी है, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसे मिक्स कर देंगे। इसे मिक्स करते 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 ऐसे मिक्स हो जाइए Rani's Kitchen पे कि सारी रेसिपीज़ आपको बनानी है, शेयर करनी है और सबको खिलानी है, क्योंकि वो बहुत इजी होती हैं। और इसका बेस्ट पार्ट ये है कि आप इसे समोसा और कचौड़ी के साथ भी खा सकते हैं। सब्र तो किसी को है नहीं, उधर डिप तैयार हुई, इधर चिप्स रेडी हो गए। ऑयल गरम था, एक फ्राई करके देखते हैं। फर्स्ट टाइम चिप्स बना रही हूँ ना, इसलिए एक ट्राई करना होता है कि सही बन रहा है कि नहीं बन रहा। अल्टी पल्टी करेंगे और गोल्डन ब्राउन होगा तो इससे हम चेक करेंगे। हाँ हाँ, चिप्स को फर्स्ट टाइम ही ट्राई किया है। वैसे इसके हम सब्जी, पुलाव, कोफ्ते और चाट बना के इसका टेस्ट ले चुके हैं। और अब बारी थी चिप्स की। बस एक एक करके बहुत सारे ऐड कर दीजिए और गोल्डन ब्राउन तक फ्राई कर लीजिए। बस तो फिर क्या, नेक्स्ट टाइम जब भी आपको ये Lotus Stem kamal Kakdi दिख जाए, घर पे ले आइएगा और फटाफट से ये चिप्स तो एटलीस्ट बना ही लीजिएगा। अब बारी है डिश आउट और टमी इन करने की। चलिए आ गई हमारी डिश। इस पे सबसे पहले ऐड करेंगे दही वाली डिप जो हमने पहले से तैयार करके रखी थी। और खाते खाते आपको अपना काम करना है, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट्स। थोड़े से ऐड कर दिए ऑरिगेनो और पीछे पीछे आ रही है चिली फ्लेक्स। ये दोनों टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ाते हैं। बस चिप्स की लाइन लगा दीजिए, थोड़ा सा डेकोरेट कर दीजिए। लुक वाइज जो दिखता है वही तो अच्छा लगता है ना।
कुछ साइड पे, कुछ बीच पे और कुछ हमारे मुंह पे टेस्ट करने के लिए, खाने के लिए। दिखाना तो एक है, खाना तो मैंने सारा ही है। अब मेरा हाथ कहाँ रुकने वाला है।
इधर आ, आजा। खाना है? खाना है? खाना है? ले ये। और टेस्टी है? ले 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 ले।